भारत के लिए और विश्व के अनेक देशों के लिए हमारी अनेक पीडियों के लिए उपनिवेशबाद की बेडियों में जक्ड़े हुए जीना एक मजबूरी थी भारत की अजहाती के समय से पूरे विश्व में एक पोस्ट करोलियन कालखन की शुरुवात हुई अनेकों देश आजाद हुए आज पूरे विश्व में कोई भी ऐसा देश नहीं है जो प्रकट रूप से किसी अन्य देश के उपनिवेश के रूप में एक्जिस्ट करता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि उपनिवेश उपनिवेश वादी मानसिक्ता कॉलोनियल मैंड्सेट समाप्त हो गया है हम देख रहे हैं कि हम मानसिक्ता अनेक विक्षियों को जन्म दे रही है इसका सबसे सपस्ट होदारण हमें विकास इल देशों की विकास यात्राओं में आ रही बाधाओं में दिखाई देता है जिन साधनों से जिन मार्गों पर चलते हुए विक्षित विश्व आज के मुकाम पर पहुंचा है आज वही साधन वही मार्ग विकास इल देशों के लिए बंद करने के लिए प्रयास किये जाते है पिछले दश्रकों में इसके लिए अलग-अलग प्रकार की शब्दावली का जाल रचाया जाता है लेकिन उद्देश एक ही रहा है विकास इल देशों की प्रगति को रोकना आज कल हम देखते हैं कि परियावरान के विशे को भी इसी काम के लिए हाईजेक करने का प्रयास हो रहा है कुछ सब्ता पहले हम ने कोप 26 समीट में इसका जीवन्त उधान देखा है अगर एप्सोल्यूट्री एप्सोल्यूट क्यूमिलेटिव एमिशन की बात करें तो विक्सित देशों ने मिलकर अठारा सो पचास से अब तक 1850 से अब तक भारत से पंदरा गुना अधिक उत्सरजन किया है अगर हम पर कैपिटा बेजिस की बात करें तो भी विक्सित देशों ने भारत के मुकामले पंदरा गुना अधिक उत्सरजन किया है अमेरिका और यूरियोपिय संग ने मिलकर भारत की तुलना में ग्यारा गुना अधिक एप्सोल्यूट क्यूमिलेटिव एमिशन किया है इसमें भी पर कैपिटा बेसिस को आधार बनाए तो अमेरिका और यूरियोपिय संग ने भारत की तुलना में बीस गुना अधिक उत्सरजन किया है फिर भी आज और हमें गर्व है भारत जिसकी सभेतार संस्कृति में ही प्रकृति के साथ जीने की प्रवृत्ति है जहां पत्थरों में पैडों में प्रकृति के कंकं में जहां पवधे में भी परमात्मा देखा जाता है उसका स्वरूप देखा जाता है जहां धर्ति को मा के रूप में पूजा जाता है उस भारत को परियावरन समरक्षन के उपदेश सुनाए जाते हैं और हमारे लिए ये मुल्य सिर्फ किताबी नहीं है, किताबी बाते नहीं है, आज भारत में लायन, टाइगर, डॉल्फिन, आदी की संख्या और अनेक प्रकार की बायोडेवर्सिटी के मानकों में लगाता सुधार हो रहा है, भारत में वन छेतर बढ़ रहा है, भारत में डि धन के मानकों को हमने छेश्चा से बढ़ाया है, हर प्रकार की रिन्यूबल एनर्जी, उस खेतर में हम विश्व के अग्रणी देशों में हैं, और पैरी समझोते के लक्षों को समय से पहले प्राप्त करने की और अग्रसर अगर कोई हैं, तो एक मात्र हिंदुस्तान है, ज अच्छे से अच्छा काम करने वाला कोई देश है, दुनिया ने माना है, को हिंदुस्तान है, और फिर भी, ऐसे भारत पर, परियावरन के नाम पर, बाती-बाती के दभाव बनाये जाते हैं, यह सब उपनिवेश्वाद मानसिक्ता का ही परणाम है, लेकिन दुर्भाग य यह है, कि हमारे देश में भी, ऐसी ही मानसिक्ता के चलते, अपने ही देश के विकात में रोडे अटकाए जाते हैं, कभी freedom of expression के नाम पर, तो कभी किसी और चीज का सहारा लेता है, हमारे देश की परिस्तितिया, हमारे युवाओं के आकांशाए, सपनों को बीना जाने समझे, बहुत सी बाब, दूसरे देशों के benchmark पर, भारत को तोलने का प्रयास होता है, और इसकी आड़ में विकास के रास्ते बंद करे की कोशिच होती है, इसका नुक्षान, यह जो करते हैं, ऐसे लोगों को भुगतना नहीं पढ़ता है, इसका नु बिजली प्लांस थापी नहीं होने के कारण, पढ़न नहीं पाता, इसका नुक्सान भुगतना पढ़ता है, उस पीता को, जो रुके हुए सड़क प्रोजेक के कारण, अपनी संतान को समय पर हस्पताल नहीं पहुचा पाता, इसका नुक्सान भुगतना पढ़ता है, उस म आरज जैसे देश में विकास के लिए प्रयास कर रहे देश में करोड़ों आशाएं तूड़ती हैं आकाशाएं दम तोड़ती हैं आज हजी के अंदोलन में जो संकल्प शक्ति पादा हुई उसे और अधिक मजबूत करने में ये कॉलोनियल माइंसेट बहुत बड़ी बाता ह हमें इसे दूर करना ही होगा और इसके लिए हमारी सबसे बड़ी शक्ति हमारा सबसे बड़ा प्रेन असरोत हमारा सम्मिधान ही है